आज मैं लेकर आई हूँ आप लोगों के लिए सर्दियों का स्पेशल ये palak paneer. सर्दियाँ आते ही हरी भरी सब्जियाँ मिलना शुरू हो जाती है और सारी सब्जियों में बहुत स्वाद होता है। तो आज मैं लेकर आई हूँ आप लोगों के लिए ये dhabastyle palak paneer, वो भी lahsunny palak paneer. पूरे रेस्टोरेंट ढाबा सब फेल हो जाएंगे अगर आप इस तरीके से palak paneer बनाएंगे। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हमने यहाँ पे एक बंच पालक लिया है, बिल्कुल छोटे डंठल वाली, छोटी गांठ वाली, अभी ताज़ी ताज़ी पालक मिल रही है। मोटी डंठल अगर हो तो आप उसे छांट कर अलग कर ले और इसे धोकर अच्छे से साफ़ कर ले। तो हमने इसे चार से पाँच पानी से धोकर साफ़ कर लिया। अब एक प्रेशर कुकर में सारे पालक को डाल देते हैं और इसमें डालेंगे हाफ कप पानी। पानी वैसे ज़्यादा बिल्कुल ज़रूरत नहीं है, थोड़े से हमने डाले हैं। और इसका ढक्कन बंद कर हमें इसे एक सीटी लगानी है। तो चलिए सीटी आ गई है हमारे प्रेशर कुकर में। फ्लेम को करते हैं ऑफ और इसे ठंडा होने देते हैं। तो सीटी इसकी खुल चुकी है, प्रेशर हमारा ठंडा हो चुका है। अब हमें क्या करना है, सारे पालक को पानी छानते हुए निकाल लेना है। और देखिए कितना कम पानी है। तो सारे पालक को हमें निकाल कर मिक्सर जार में डाल देते हैं। तो पालक को हमें पूरे गर्मा गर्म नहीं पीसना है, इसे थोड़ा हल्का ठंडा कर लेना है। तो लीजिए पालक थोड़ा ठंडा हो गया है। अब उसमें डालते हैं दो हरी मिर्ची और कुछ आइस क्यूब। इससे क्या होगा कि पालक का कलर बिल्कुल चेंज नहीं होगा। अगर ये थोड़ा भी गर्म है तो ये अच्छे से ठंडा हो जाएगा और इसका कलर भी बरकरार रहेगा। तो बस इसे अब अच्छे से ग्राइंड कर लेते हैं और ये देखिए कितना अच्छा कलर आया है, बिल्कुल कलर इसका जाता नहीं है। तो चलिए पेस्ट हमारा तैयार हो गया है। अब लेते हैं एक कढ़ाई, उसमें डालते हैं ऑयल। दो बड़े चम्मच हमने तेल डाला और छोटी सी क्यूब बटर के डाले हैं। आप चाहे तो इसे पूरे घी में भी बना सकते हैं या फिर किसी भी ऑयल, जो भी ऑयल आप खाते हैं उसमें बना सकते हैं। सबसे पहले हमने यहाँ पे पनीर लिया है, तीन सौ ग्राम हमने पनीर लिया है, छोटे टुकड़ों में कट कर लिया है। इसे फ्राई करके निकाल लेते हैं। हल्का फ्राई कर लेते हैं पनीर को। palak paneer बनाने में पनीर को फ्राई करके डालने से पनीर अच्छा लगता है। तो चलिए पनीर हमारा अच्छे से फ्राई हो गया है, सारे पनीर को निकाल लेते हैं। तो सेम कढ़ाई में हमने डाला है दो सूखी लाल मिर्च, एक छोटी चम्मच जीरा और पाँच से दस लहसुन की कलियां जिसे मैंने बारीक काट लिया है। इस palak paneer में लहसुन का फ्लेवर बहुत ही अच्छा लगता है। पहले इसे हमें सुनहरा भून लेना है। लहसुन को अच्छे से भूनने के बाद अब इसमें डालते हैं दो मीडियम साइज़ के प्याज जिसे मैंने बारीक काटा है और इसे भी लहसुन के साथ अच्छे से हल्का सुनहरा होने तक भून लेते हैं। तो लीजिए प्याज भी हमारा अच्छे से भुन चुका है। तो अब इसमें डालते हैं दो से तीन हरी मिर्ची जिसे मैंने बारीक काटा है और अदरक लहसुन हरी मिर्ची का पेस्ट एक चम्मच हमने डाला है। इसमें लाल मिर्ची पाउडर हमें नहीं डालना है। इसे डालने से क्या होगा, कलर आपका ख़राब हो जाएगा पालक का। तो इसमें हरी मिर्ची का इस्तेमाल ज़्यादा करें।
तो अदरक लहसुन का पेस्ट अच्छी तरह से भून चुका है। अब इसमें डालते हैं टमाटर। हमने यहाँ पे दो मीडियम साइज़ के टमाटर लिए हैं, जिसे बारीक काट लिया। साथ ही डालते हैं स्वाद अनुसार नमक, एक छोटी चम्मच हमने डाला धनिया पाउडर, आधी चम्मच डाला जीरा पाउडर। बस इससे ज़्यादा इसमें कुछ भी नहीं डालना है। और टमाटर के साथ सूखे मसालों को भी अच्छी तरह से भून लेते हैं। तो टमाटरों को मसाले के साथ हमने अच्छे से भून लिया। टमाटर काफ़ी अच्छी तरह से गल चुका है। अब इसमें डालते हैं पालक, जो हमने पेस्ट बना कर रखा है। सारे पालक को इसमें डाल देते हैं और इसे मसालों के साथ अच्छी तरह से मिक्स करते हैं। साथ ही जार में जितना भी पालक लगा हुआ है उसमें हमने पालक को बॉईल करते वक्त जो पानी डाला था वो पानी ही छान कर इसमें डाल लिया है और इसे धोकर अच्छे से ले लिया है। पालक को उबालते वक्त जो भी पानी बचे उसे फेंकना बिल्कुल नहीं है, उसी पानी का हमें इस्तेमाल कर लेना है। तो लीजिए हमने इसे अच्छे से मिक्स कर दिया है। अब इसे ढक देते हैं क्योंकि ये छींटा बहुत मारता है और पाँच मिनट तक इसे हाई फ्लेम पर पकाते हैं। जब ये अच्छे से उबल जाए तो थोड़ी देर इसे लो फ्लेम पर पका लेते हैं। तो पाँच मिनट हाई फ्लेम पे और पाँच मिनट इसे लो फ्लेम पे पकाया और देखिए पालक कितनी अच्छी तरह से पक गया, पूरी तरह से ये तेल छोड़ दिया है। तो तब तक इसे पकाना है जब तक कि आपका पालक तेल ना छोड़ दे। अब इसमें डालते हैं एक चम्मच फ्रेश क्रीम। अगर अमूल क्रीम नहीं हो तो आप इसकी जगह पे मलाई भी डाल सकते हैं। अगर वो भी ना हो तो आप कुछ भी ना डालें तो भी ये palak paneer बहुत स्वादिष्ट बनेगा। तो चलिए हमने इसे अच्छे से मिक्स कर दिया है। अब डालते हैं इसमें फ्राई की हुई पनीर। सारे पनीर को इसमें डाल देते हैं और साथ ही डालते हैं कसूरी मेथी। कसूरी मेथी को हल्का सा सुनहरा भून कर गर्म करके उसे डालेंगे तो उसका फ्लेवर बहुत ही अच्छा होगा। साथ ही हमने डाला थोड़ी सी चीनी और थोड़ी सी गरम मसाला पाउडर और इसे अच्छे से कर देते हैं मिक्स। और मिक्स करने के बाद यहाँ पे हमें लो फ्लेम पे एक से दो मिनट पनीर के साथ पकने देना है। तो चलिए इसे ढक देते हैं और ढककर इसे लो फ्लेम पे पकने देते हैं। और तब तक इसके तड़के की तैयारी कर लेते हैं। तो तड़का पैन में हमने डाला थोड़ा सा ऑयल और एक क्यूब हमने डाला बटर। आप चाहे तो यहाँ पे घी में भी इसके तड़का को लगा सकते हैं। साथ ही हमने आठ से दस लहसुन की कलियाँ बारीक कटी हुई, दो सूखी मिर्ची और एक हरी मिर्ची को बीच से चीरा लगा कर लिया और इसे सुनहरा होने तक भून लेते हैं। इस palak paneer में आप ये लहसुन का तड़का लगाएँगे ना तो इस सब्ज़ी का स्वाद बहुत बढ़ जाता है। तो तड़का हमारा तैयार हो गया और हमारी ये palak paneer भी अच्छी तरह से पककर तैयार हो गई है। तो बस अब इसे कुछ नहीं करना है, इसे अच्छे से मिक्स करके फ्लेम को ऑफ कर देते हैं और इसमें लगाते हैं स्पेशल तड़का। तो तड़का थोड़ा ठंडा हो गया है, अब उसमें डालते हैं थोड़ी सी कश्मीरी लाल मिर्च और इसे डालकर अच्छे से मिक्स करते हैं। और इसके बाद जब इसका तड़का लगाएंगे ना तो इस सब्ज़ी का कलर भी बहुत ही अच्छा हो जाएगा और इस स्वाद में भी इसका चार चांद लग जाता है। ये बहुत ही स्वादिष्ट हमारी ये lahsunny palak paneer dhabastyle बनकर तैयार हो गई है और ये बहुत ही स्वादिष्ट है। इतनी अच्छी खुशबू आ रही है ना कि मैं आपको बता नहीं सकती। तो dhabastyle हमारी ये lahsunny palak paneer बिल्कुल बनकर तैयार हो गई है। आप इसे इस तरह अगर एक बार बनाकर देखेंगे ना तो आपका ढाबा रेस्टोरेंट सब फेल हो जाएगा। तो आप भी इसे बनाएं और खाएं और कमेंट कर कर ज़रूर बताएं कि आपको हमारी ये रेसिपी कैसी लगी। और इसे सर्व करेंगे सादी रोटी में थोड़ी सा घी लगाकर इसके साथ ये palak paneer बहुत ही स्वादिष्ट लगता है। वैसे आप इसे नॉर्मल रोटी पराठा जिसके साथ आप पसंद करते हो खा सकते हो, पर ये घी वाली रोटी के साथ ज़्यादा स्वादिष्ट लगता है। क्या आपने कभी इसे घी वाली रोटी के साथ ट्राई किया है? अगर नहीं किया तो एक बार ज़रूर कीजिएगा, ये बहुत ही स्वादिष्ट लगती है। बहुत ही लाजवाब हमारी ये lahsunny palak paneer तैयार है। आप भी इसे बनाएं और खाएं, कमेंट कर कर ज़रूर बताएं आपको हमारी ये रेसिपी कैसी लगी। पसंद आई होगी तो प्लीज़ मेरे रेसिपी को लाइक करना और इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना। और अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। मैं तो चली इसे इस palak paneer को घी वाली रोटी के साथ एंजॉय करने। आप इसे कब बना रहे हो कमेंट कर कर ज़रूर बताना। पसंद आए तो प्लीज़ लाइक शेयर करना ना भूलें। और फिर से मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।